आज हम करने वाले हैं Exercise 3.4 का क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट क्वेश्चन। इससे पहले हमने क्वेश्चन नंबर वन को फिनिश किया था। क्वेश्चन नंबर वन में हमने क्वेश्चंस को क्वेश्चन फोर क्वेश्चन किए थे हमने, उसमें हमने क्वेश्चन को सब Elimination method और सब्स्टिट्यूशन मेथड दोनों से फिनिश किया था। अब उसने क्वेश्चन नंबर टू दिया है जो कि नंबर प्रॉब्लम क्वेश्चंस हैं। उनके सबसे पहले हमें इक्वेशंस बनानी है। इक्वेशन बनाने के बाद उसको सब्स्टिट्यूट Elimination method से हमें सॉल्व करना है। तो क्वेश्चन नंबर टू को हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में उसने बोला है from the pair of linear equation in the following problems and find their solution by the elimination method. उसने कहा है कि जो इक्वेशन बनाइए, Linear equation बनाइए और उसको Elimination method से सॉल्व कीजिए। क्वेश्चन नंबर वन में उसने बोला है if we add one to the numerator, अगर हम न्यूमिनेटर में वन को ऐड करते हैं and subtract one from the denominator, और डिनोमिनेटर से वन को सब्ट्रैक्ट करते हैं, a fraction reduces to one, तो एक फ्रैक्शन जो है वन हो जाता है। जो फ्रैक्शन है जब ऐड करने पर न्यूमिनेटर में ऐड कर रहे हैं वन और सब्ट्रैक्शन कर रहे हैं डिनोमिनेटर में वन, तो हमारा जो फ्रैक्शन है वो वन बन रहा है। एंड यहाँ पहली कंडीशन फिनिश हो गई। सेकंड कंडीशन में उसने बोला it becomes one by two, जो फ्रैक्शन है अब वन बाई टू हो जाता है if we add only one to the denominator. अब हम डिनोमिनेटर में वन को ऐड कर रहे हैं और न्यूमिनेटर में हम कुछ भी नहीं कर रहे हैं, तो हमारा नया फ्रैक्शन जो है वो वन बाई टू हो जाता है। व्हाट इज द फ्रैक्शन, तो फ्रैक्शन को फाइंड कीजिए। जब हम फ्रैक्शन को फाइंड करेंगे तो उसके लिए सबसे पहले हमें न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर चाहिए। तो सबसे पहले हम लेट करना पड़ेगा, let the numerator be x and the denominator be y. Let the numerator be x and denominator be y. तो ये हमारा, ये हमारा हो गया x एंड y हो गया हमारे, ये फ्रैक्शन बन गया हमारा x एंड y। तो फ्रैक्शन भी हमारा क्या हो जाएगा, हमारा x एंड y बन जाएगा। तो उसने अब कंडीशन दी है तो हम यहाँ लिख सकते हैं according to the question, according to the question, question के अकॉर्डिंग क्या दिया है देखिए क्वेश्चन में। उसने क्वेश्चन में बोला था if we add only one to the numerator, numerator में हमें कितना ऐड करना है वन, एंड जब भी हमारा न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर लेंगे तो वो फ्रैक्शन में होगा नंबर, और सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं वन, तो हमारा इक्वेशन जो है रिड्यूस हो रही है वन। उसने बोला था कि न्यूमिनेटर में तो x को वन ऐड कीजिए वो वन को, और सब्ट्रैक्ट कर दीजिए बाई में से, डिनोमिनेटर में से वन को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, तो हमारा जो इक्वेशन बन जाएगी वो क्या बन जाएगी, इक्वल में कितना आ जाएगा हमारा वन आ जाएगा। इसको हम क्रॉस मल्टीप्लाई से हम सॉल्व कर सकते हैं। एक्स को बाई को एक्स की तरफ लेके आ सकते हैं और नंबर को नंबर की तरफ लेके जा सकते हैं। तो यहाँ से हमारी इक्वेशन नंबर वन आ गई ये। अब सेकंड कंडीशन में उसने बोला है it becomes one by two, कितना बन जाता है वन बाई टू, ये इक्वेशन नंबर वन ले ली हमने।
It becomes one by two if we add only, ये हमारा फ्रैक्शन है, इसमें अगर हम डिनोमिनेटर में वन को ऐड कर रहे हैं तो इट बिकम्स इट बिकम्स कितना हो रहा है हमारा वन बाई टू। अब इसको भी हम क्रॉस मल्टीप्लाई से हम सॉल्व कर देंगे। Cross multiply two x is equal to y plus one, two x minus y is equal to one, equation number second. जब हम यहाँ तक पहुँच जाते हैं, हमारी इक्वेशन हमें पता चल जाती है, तो हम देखते हैं कि हमारी इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू में क्या कोई वेरिएबल इक्वल है। एक्स तो हमारा इक्वल नहीं है, हमने देखा वाई इक्वल है, वाई इक्वल है, लेकिन इसके साइन भी सेम है। जब साइन सेम होते हैं और वेरिएबल भी इक्वल होता है तो हम करते हैं इक्वेशन का सब्ट्रैक्शन। तो हम यहाँ से क्या लिखेंगे, सब्ट्रैक्टिंग इक्वेशन वन फ्रॉम टू। सब इक्वेशन वन को टू में से हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो टू को हम ऊपर लिखेंगे और वन जो इक्वेशन है उसको नीचे लिखेंगे। और जब भी हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तो साइन अपोजिट हो जाते हैं। ये कट गया, ये हो गया एक्स और ये हो गया हमारा थ्री, तो एक्स का वैल्यू तो आ गया हमारा थ्री। अब क्या करते हैं, putting the value of x in equation number one, putting the value of x in equation number first. First हमारी x minus y is equal to minus, first हमारी x minus equal to minus का टू, तो ये हो जाएगा हमारा three minus y is equal to minus two, minus का y is equal to minus two minus three is equal to minus five, minus minus cut जाएगा, y is equal to five. उसने एक्स और वाई की वैल्यू नहीं पूछी थी, उसने बोला था फाइंड द फ्रैक्शन। तो फ्रैक्शन क्या हो जाएगा हमारा, फ्रैक्शन हो जाएगा हमारा एक्स बाई और एक्स अपॉन वाई का वैल्यू कितना था हमारा, हमारा है थ्री अपॉन फाइव। तो यही हमारा आंसर आ जाएगा और एक्स और वाई की वैल्यू भी आ जाएगी। इस तरह से हमारा क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट फिनिश हो जाता है। इसके नेक्स्ट हम करने वाले हैं इसका क्वेश्चन नंबर टू। इससे पहले हमने क्वेश्चन नंबर टू के फर्स्ट को फिनिश किया था, अभी हम करने वाले हैं टू के सेकंड को फिनिश। क्वेश्चन नंबर टू के सेकंड में उसने बोला है फाइव ईयर्स एगो, पाँच साल पहले, फाइव ईयर्स एगो, पाँच साल पहले उनकी जो नूरी वॉज थ्राइस, नूरी की जो एज थी वो सोनू की एज से थ्राइस थी, तीन गुना थी। टेन ईयर, टेन ईयर्स लेटर, दस साल बाद Noori will be twice as old as Sonu. तो जो नूरी की जो एज है टेन ईयर्स बाद जो है नूरी जो है ट्वाइस हो जाएगी सोनू की एज की। तो how old are Noori and Sonu, Noori और सोनू जो है कितने साल के हैं। तो यहाँ से हमने क्वेश्चन में देखा कि उसने पूछा क्या है, नो, नूरी और सोनू की जो है प्रेजेंट एज के बारे में पूछा उसने। तो सबसे पहले हम दोनों की प्रेजेंट एज ले लेंगे। Let the present age of, सबसे पहले कौन दिया है, Noori, Noori be X and the present age of Sonu be Y. Noori की जो प्रेजेंट एज है वो क्या है, एक्स है, एंड सोनू की जो है प्रेजेंट एज वाई है। अब अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन करते हैं हम, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग उसने कंडीशन दी गई है कि Noori was, according to the question में हमने लिखा, पहली कंडीशन उसने दी है नूरी फाइव ईयर्स एगो, तो पहले फाइव ईयर्स एगो की कंडीशन लिखते हैं, five years ago, five years ago Noori जो है पाँच साल पहले छोटी हो जाएगी और जो सोनू भी है पाँच साल पहले छोटे, छोटा हो जाएगा, दोनों के दोनों में से हमने पाँच पाँच साल कम कर दिया। मीन्स मान लीजिए नूरी अगर हमारी टेन की थी, फाइव ईयर्स पहले कितनी हो गई, फाइव कम हो जाएगा, मीन्स फाइव हो जाएगा यहाँ। तो हम इस तरह से हम इनमें कम कर सकते हैं फाइव फाइव ईयर्स। अब उसने बोला क्या है, कंडीशन को समझेंगे यहाँ से। उसने बोला है कि नूरी वॉज ट्वाइस, नूरी जो है ट्वाइस है, इट मीन्स जब भी एज वाली कंडीशन होती है जिसमें ट्वाइस करने के लिए बोलेगा तो उसके जस्ट अपोजिट वाले में हम उसका मल्टीप्लाई कर देते हैं। सॉरी, नूरी वॉज थ्राइस, तो थ्राइस के लिए बोल रहा था तो थ्री का मल्टीप्लाई कर दिया। अब यहाँ से इसकी इक्वेशन को हम बनाते हैं, इसका से मल्टीप्लाई किया थ्री वाई माइनस फिफ्टीन, नंबर को नंबर की तरफ, एक्स को एक्स की तरफ, वाई को एक्स की तरफ, minus fifteen plus five, it means ये हो गया माइनस का ten, x minus three y, ये हो गई इक्वेशन नंबर वन। अब सेकंड इक्वेशन में उसने क्या बोला है, after ten year means ten year later, ten years later, दस साल बाद क्या होगा, दोनों की एज में टेन टेन का इंक्रीजमेंट हो जाएगा हमारा, टेन टेन का हमने इंक्रीजमेंट कर लिया। अब उसने बोला टेन ईयर्स लेटर, दस साल बाद दोनों की एज में टेन टेन का इंक्रीजमेंट हो गया। Noori will be twice, Noori will be twice, ये नूरी है तो इसके जस्ट अपोजिट में ट्वाइस का मल्टीप्लाई, क्योंकि एज वाली कंडीशन में हम जानते हैं कि जिसके लिए बोलता है उसके जस्ट अपोजिट में हम उसका, तो एक्स को एक्स की तरफ वाई को ले आएंगे और नंबर को नंबर की तरफ, ten x minus y is equal to ten, ये इक्वेशन नंबर सेकेंड। यहाँ से हम देखेंगे, यहाँ से हमने देखा कि एक्स एक्स इक्वल है, दोनों वेरिएबल सेम सेम है और साइन भी सेम है, क्या करें सब्ट्रैक्टिंग, तो सब्ट्रैक्टिंग equation 1 from 2, equation 1 को 2 में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हम लिख लेते हैं x minus two y is equal to ten, x minus three y is equal to minus ten. यहाँ से हमने देखा कि हमारी कंडीशन बन गई कि x माइनस, यहाँ से माइनस माइनस और ये भी प्लस, तो ये मेरा हो जाएगा, यहाँ से ये कट जाएगा मेरा, तो ये प्लस का हो जाएगा 2 में से ये y is equal to मेरा आ जाएगा यहाँ से 20, y का वैल्यू मेरा यहाँ से 20 आ गया। तो मेरी वैल्यू जो है यहाँ से हम इसको पुट कर देंगे किसमें, इक्वेशन नंबर 1 में, putting the value of, putting the value of y in equation number 2, equation number 2 में पुट, सॉरी 1 में या पुट 2 में किसी में पुट कर लीजिए। 1 में मैं पुट कर रहा हूँ इसको x minus three y equal to minus का 10, तो x का वैल्यू मेरा यहाँ से निकल के आ जाएगा x minus three multiply twenty is equal to minus ten. It means यहाँ से मैंने ये मल्टीप्लाई कर लिया, ये हो जाएगा मेरा sixty is equal to sixty minus ten is equal to fifty. तो मेरी नूरी की जो एज है, मेरी नूरीज एज, नूरीज एज कितनी हो जाएगी 50, एंड सोनूज एज कितनी हो जाएगी मेरी 20, और यही हमारे दोनों के आंसर हो जाएंगे। इस तरह से हमारा क्वेश्चन नंबर 2 का सेकंड हमारा फिनिश हो जाता है। नेक्स्ट हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड को। अभी हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 2 का थर्ड क्वेश्चन। इससे पहले हमने इसी वीडियो में क्वेश्चन नंबर 1 और क्वेश्चन नंबर 2 को फिनिश किया है। अभी हम करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड को। क्वेश्चन नंबर थर्ड में उसने बोला है the sum of the two digit number is 9। तो 2 डिजिट का नंबर क्या होता है उसके बारे में जानते हैं। एक 2 डिजिट का नंबर जो होता है वो टेन एक्स प्लस वाई की फॉर्म में होता है, या फिर ten x ten y plus x की फॉर्म में होता है, या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं टेन ए प्लस बी या फिर ten b a plus a, इस तरह की फॉर्म में भी लिख सकते हैं। कैसे बनता है 2 डिजिट का नंबर वो भी देख लीजिए। जैसे 28 लिखा हुआ है तो 20 प्लस 8 भी लिख सकते हैं, इसको 2 मल्टीप्लाई 10 प्लस 8 भी लिख सकते हैं। इस तरह की फॉर्मेट जो है हमारी क्या कहलाती है, 2 डिजिट का नंबर बन जाता है यहाँ से। तो ये हमारा 2 डिजिट का नंबर है। चलिए अब क्वेश्चन पे आते हैं। तो एक 2 डिजिट के नंबर के लिए हमने देखा कि एक्स वाई या ए बी कोई भी दो हमारे वंस प्लेस और टेंस प्लेस वाले नंबर होंगे जिनको हमें लेट करना पड़ेगा। तो आगे हमने क्वेश्चन में हम पहले लिख लेते हैं let ones place, ones place digit be x, ones place की जो डेट है एक्स है, and tens place digit be y, ones place की जो डेट है वो एक्स एंड टेंस प्लेस की डेट जो है वाई है। तो नंबर हमारा क्या बन जाएगा, इस तरह से नंबर बन जाएगा टेन, टेंस प्लेस की क्या है वाई और वंस प्लेस की एक्स है। तो इस तरह से हमारा ये नंबर बन गया हमारा। अब उसने बोला है कंडीशन को हम अब पढ़ते हैं अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन में, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, क्वेश्चन में उसने क्या बोला है अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन में, उसने बोला है the sum of the digit, जो डिजिट्स दी गई हैं उनका sum is equal to 9। तो ये होगी हमारी इक्वेशन नंबर 1 होगी हमारी। अब उसने बोला है also 9 times this number is twice. अब उसने बोला है ऑल्सो 9 टाइम्स दिस नंबर, कौन सा नंबर, जो नंबर हमारा है वो कैसा है, 9 टाइम्स, 9 times is twice, twice the number obtaining by reversing it digits. इसकी डिजिट्स को अगर रिवर्स किया जा रहा है तो हमारा नंबर जो है कैसा हो रहा है, ट्वाइस हो रहा है। अब नंबर को नंबर की एक्स को एक्स की तरफ ले आए, दोनों को ही एक ही साइड ले आते हैं हम। यहाँ से हमारा 0 हो गया, यहाँ से हमने इसको माइनस किया 88 बाई, और यहाँ से ये माइनस का इलेवन एक्स, जीरो इलेवन मेरा कॉमन आ गया, इलेवन एट जा एट्टी एट, इलेवन वन जा इलेवन, यहाँ से मेरा ये 0 में चला जाएगा। इधर करता हूँ मैं इसको, eight by minus x is equal to zero. अब मैं इसको सीधा करके भी लिख सकता हूँ। ये मेरी इक्वेशन नंबर आ गई 2। अब हमने देखा है क्वेश्चन नंबर, इक्वेशन नंबर 1 और इक्वेशन नंबर 2 है जो उसमें सेम वेरिएबल भी है, हमारा वेरिएबल भी सेम है और हमारा साइन भी अपोजिट है। तो जब साइन अपोजिट होता है तो हम क्या करते हैं, एडिंग इक्वेशन, इक्वेशन 1 एंड 2। 1 हमारा है x plus y is equal to 9 minus x plus eight y is equal to 0। यहाँ से ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा nine y is equal to nine, तो यहाँ से वाई का वैल्यू आ जाएगा मेरा 1। वाई का वैल्यू मेरा 1 आ गया। वाई की वैल्यू को मैं कहीं भी पुट कर सकता हूँ और कहीं भी पुट करने से मेरी जो आन-, आंसर दूसरा एक्स का आ जाएगा। तो मैं यहाँ से लिखता हूँ putting the value of, putting the value of y in equation number 1, इक्वेशन नंबर 1 थी मेरी x plus y is equal to 9, x plus 1 is equal to 9, 9 minus 1 is equal to 8, तो x का वैल्यू आ गया मेरा 8। उसने बोला फाइंड द नंबर, नंबर क्या है मेरा, नंबर था मेरा ten x ten y plus x, ten multiply one plus eight is equal to ten plus eight is equal to eighteen. Number मेरा आ गया 18। यहाँ से ये मेरा नंबर आ गया 18 और इस तरह से मेरा क्वेश्चन भी पूरा फिनिश हो जाता है क्वेश्चन नंबर 2 का थर्ड। अब हम नेक्स्ट करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ को। अभी हम करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ को। ये हमारा सेकंड लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2 का। इससे पहले हम तीन क्वेश्चन को इनके इसके क्वेश्चन नंबर 2 के थर्ड तीन क्वेश्चन को हम फिनिश कर चुके हैं। अभी हम करते हैं इसका क्वेश्चन नंबर फोर्थ। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में 4 मार्क्स के आएंगे आपके और काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है। समझने के लिए पहले इक्वेशन बनाने है, देन उसको सॉल्व करना है। एग्जामिनेशन में इस तरह के क्वेश्चन को आप किसी भी मेथड को यूज़ करके कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ अगर वो बोलता है स्पेशली कि Elimination method को लगाइए तो Elimination method से करेंगे, सब्स्टिट्यूशन की बोलता है सब्स्टिट्यूशन, और अगर वो किसी की भी नहीं बोलता है तो जो भी आपको अच्छा लगता है उससे आप कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ में उसने बोला है कि Meena went to a bank, Meena जो है एक बैंक जाती है टू विड्रॉ 2000 रुपीज़, उसको 2000 रुपये निकालने होते हैं मीना को, वो उसको निकालने हैं। तो वो कैशियर से बोलती है, she asked to the cashier to give her 50 and 100 rupees note only. वो कैशियर से कहती है कि मुझे 2000 रुपये चाहिए और मुझे केवल नोट्स जो चाहिए वो 50 एंड 100 की है, उसमें चाहिए कि ओनली मुझे या तो 50 के नोट देना और 100 के नोट देना। Meena got 25 notes. Cashier ने क्या किया, उसको 25 नोट्स दे दिए काउंट करके। इन ऑल जितने भी नोट्स थे उसने 25 नोट्स दे दिए और मीना का टोटल हो जाता है 2000। How much, how find how many notes of 50 rupees. अब कैशियर ने उसको 50 रुपीज़ के कितने नोट दिए एंड 100 रुपीज़ के कितने नोट दिए, उसको कितना नोट मिले वो हमें फाइंड करना है कि उसको उसने बोला बैंक वाले को बोला कि हमें 2000 रुपये दे दीजिए, 50 और 100 के क्या नोट चाहिए मुझे। बैंक वाले ने उसने 25 नोट दे दिए। तो उसने अब हमें ये पता लगाना है कि उसको 25 रुपये, 15 रुपये, जो 50 रुपीज़ के जो रुपये नोट हैं उसको कितने मिले और 100 रुपीज़ के नोट कितने मिले। तो चलिए क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम लेट करेंगे क्वेश्चन में, हम मान लेते हैं जो चीज़ उसने पूछी है हम उसी को लेट कर लेते हैं। Let 50 rupees note be X and 100 rupees note be Y. हमने मान लिया कि जो 50 रुपीज़ के नोट जो है वो एक्स मिले उसको और 100 रुपीज़ के नोट जो है उसको वाई मिले। अब हम लिखते हैं अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, According to the question, question के अकॉर्डिंग हम करते हैं। उसको कितना रुपया मिले थे उसको 50, और नोट्स कितने मिले उसको, पहले देखिए नोट्स कितने उसको, ये भी नोट्स हैं हमारे एक्स एंड वाई और ये भी नोट्स हैं, तो कंडीशन फर्स्ट हो जाएगी उसकी x plus y is equal to 25, क्योंकि ये भी नोट्स हैं उसको, ये भी नोट्स हैं। अब सेकंड कंडीशन में उसको क्या मिला, हमारे 50 रुपीज़ के जो नोट्स थे वो कितने हमारे एक्स हैं, 50 रुपीज़ के नोट जो हैं एक्स हैं, और 100 रुपीज़ के जो नोट्स हैं वो कितने हैं वाई, और इन दोनों ये रुपीज़ बन गया, ये भी रुपीज़ बन गया, और टोटल रुपीज़ उसको कितना मिला, 2000 मिला उसको। अभी यहाँ से हमारा 50 कॉमन है तो 50 हमने कॉमन ले लिया, 2000 0 0 5 से ये 4 टाइम्स 40 टाइम्स हो गया, ये हो गया हमारा 40। ये आ गई हमारी इक्वेशन नंबर सेकंड। अब यहाँ से हमें वेरिएबल्स को चेक करना है, ये वेरिएबल इक्वल है हमारा इसका, तो क्या करेंगे, subtracting, subtracting equation 1 from 2, subtracting equation 1 from 2, 2 equation क्या है हमारी, two x plus two y, x plus two y is equal to 40 and x plus y is equal to 25। Subtracting करेंगे तो हमारा साइन अपोजिट हो जाता है, यहाँ से ये हो गया हमारा कट गया ये बाई, और यहाँ से ये हो गया 15। इट मीन्स उसको 100 रुपीज़ के जो नोट्स थे वो कितने मिले, 15 मिले। अब पुट करते हैं हम वाई की वैल्यू को, putting the value of y, putting the value of y in equation number, in equation number first. Equation first थी हमारी x plus y is equal to 25, it means x plus 15 minus 25, 25 minus 15 is equal to 10। It means उसको 50 रुपीज़ के जो नोट थे वो मिले, 15 रुपीज़ के जो नोट थे, सॉरी, उसको 50 रुपीज़ के जो नोट थे वो 15 मिले उसको, नहीं 100 रुपीज़ के नोट जो थे वो उसको मिले 15, और 50 रुपीज़ के जो नोट हैं उसको कितने मिले, 10 मिले। तो यहाँ से लिख सकते हैं हम 50 रुपीज़ नोट, 50 रुपीज़ नोट्स कितने हो गए हमारे, 50 रुपीज़ नोट्स हमने क्या माना था, एक्स माना था, it means 10, and 100 rupees notes, हंड्रेड रुपीज़ नोट्स हमारे कितने हैं? फिफ्टीन। तो ये हमारे नोट्स की क्वांटिटी आ गई और इस तरह से हमारा क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड फिनिश हो जाता है। अब करते हैं हम लास्ट क्वेश्चन फिफ्थ को। इस तरह का क्वेश्चन ना हम इससे पहले भी कर चुके हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड का फिफ्थ दिया है, ये लास्ट क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज का। और इस क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले हम इसके पहले वाले क्वेश्चन में जाएंगे। एक हमने इससे पहले क्वेश्चन किया था लास्ट एक्सरसाइज में कि फिक्स्ड चार्ज था उसका, जो हमारा ड्राइवर जो था वो फिक्स्ड चार्ज ले रहा था एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए। तो उसी तरह का ये क्वेश्चन है कि उसमें फिक्स्ड चार्ज दिया गया था और एडिशनल चार्ज दिया गया था, और इसमें भी वही है, फिक्स्ड चार्ज दिया गया और एडिशनल चार्ज दिया गया है। तो हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि उसने दिया क्या क्या है। वो कह रहा है कि a lending library has fixed charge for first three days. First three days के लिए वो चार्ज कर रहा है कितना पता नहीं है। And an additional charge for each day, means कहने का ये है कि पहले तीन दिन के लिए अगर कोई फर्स्ट थ्री डेज के लिए अगर कोई लाइब्रेरी से कोई बुक लेके जाता है तो उससे फिक्स चार्ज लिया जाता है कि तीन दिन में ले, के लिए लेके जाओ तो आपसे एक फिक्स चार्ज लिया जाएगा। And additional charge for each day, और एडिशनल चार्ज भी लिया जाता है उससे, जैसे वो कोई एक्स्ट्रा दिन के लिए लेके जाता है, जैसे फोर डेज हो गए या फाइव डेज हो गए या सिक्स सेवन डेज एट, तो उससे एडिशनल चार्ज लिया जाएगा। Thereafter Sarita has, Sarita paid twenty seven for a book. Sarita जो है, सरिता जो है वो ट्वेंटी सेवन जो है पेड कर रही है फॉर सेवन डे। सेवन डेज का उसने कितना पेड किया, ट्वेंटी सेवन पेड किया। While Susie paid twenty one for the book she kept for five days. और सुसी ने बुक्स को लिया था पाँच दिन के लिए और उसने पेड किया कितना, ट्वेंटी वन पेड किया। Find the fix charge and the charge for each extra days. तो हमें फिक्स चार्ज भी फाइंड करना है और एक्स्ट्रा डेज भी, एडिशनल चार्ज भी हमें निकालना है। तो सबसे पहले जो हमें निकालना है सबसे पहले उसी को लेट करेंगे। Let the fixed charge be X and an additional charge, an additional charge for each day be X, sorry by. अब according to the question, question के अकॉर्डिंग आते हैं, अभी समझते हैं क्वेश्चन को। अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, क्वेश्चन में उसने बोला है कि सरिता जो है पेड कर रही है कितना, 27। उसने 27 पेड किया कितने दिन के लिए, 7 डेज के लिए। अब 7 डेज लिया उसने तो फर्स्ट 3 डेज के लिए दिया होगा एंड 4 डेज के लिए दिया गया होगा, ऐसे तो दिया गया होगा। और फर्स्ट 3 डेज का तो एक्स है ही, 4 डेज का कितना हो जाएगा 4 बाई। तो यहाँ से कंडीशन बन गई हमारी x plus four y is equal to 27। तो ये हमारी पहली कंडीशन के अकॉर्डिंग बन के आ गया। अब नेक्स्ट कंडीशन है उसकी, सूसी पेड कर रही है कितना, 21 फॉर कितने डेज के लिए, 5 डेज के लिए। 5 डेज को हम कैसे तोड़ सकते हैं, 3 and 2, it means x plus two y, x plus two y. और ये इक्वेशन आ गई हमारी सेकंड, क्योंकि उसने बोला था कि 7 डेज के लिए अगर वो रख रही है तो पहले तो ये फर्स्ट 3 डेज के लिए लेट द फिक्स्ड चार्ज, यहाँ लिख भी लेंगे, let the fixed charge for first 3 days, for first 3 days. अभी यहाँ से कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। And an additional charge for each day, अब उसके बाद का जो एडिशनल चार्ज है तो 7 डेज को हमने 3 और 7 में क्यों तोड़ा, क्योंकि फर्स्ट 3 डेज के लिए तो एक्स लिया ही है, इस वजह से हमने इसको 3 और, और 5 को भी 3 और 2 में क्यों तोड़ा, क्योंकि फिक्स चार्ज दिया गया उसका। तो यहाँ से ये कंडीशन बन गई। जब कंडीशन बन जाती है हमारी तो इक्वेशन को सॉल्व करने के लिए हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, उसको मैं Elimination method लगाना है। और Elimination method की हमें कंडीशन पता है कि एक्स और दो वेरिएबल जो है हमारे दोनों इक्वल हैं, एक्स एक्स इक्वल है और सेम साइन है। जब सेम साइन होता है तो हमें क्या करना होता है, सब्ट्रैक्शन करना होता है। तो subtracting, subtracting equation one, equation 1 from 2, first में से सेकंड में से फर्स्ट को हम माइनस करते हैं, x plus four y is equal to twenty seven, it means यहाँ से माइनस, यहाँ से माइनस, यहाँ से माइनस, ये कट गया, माइनस का two y is equal to six, minus का सिक्स, माइनस से माइनस कट गया, y is equal to three. Y का वैल्यू पुट कर देंगे, putting the value of y, value of y in equation number first. First equation हमारी x plus four y equal to twenty seven, तो हमारा यहाँ से x plus four multiply y का वैल्यू है 3, ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व माइनस तो ये आ गया मेरा fifteen. It means fixed charge हो जाएगा मेरा, fixed charge for three days. First three days का कितना चार्ज हो जाएगा मेरा फिफ्टीन, क्योंकि एक्स लिया था मैंने। एंड एडिशनल चार्ज कितना हो जाएगा, and additional charge for each day is equal to Y का वैल्यू कितना आया है मेरा थ्री, तो यही मेरे दोनों आंसर हो जाएंगे फिफ्टीन एंड थ्री। और इसी के साथ हमारा क्वेश्चन भी फिनिश हो जाता है। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे वाला अगर आपका बटन जो रेड है तो उसको फटाफट से उसको ब्लैक एंड वाइट कर दीजिए उसको दबा के, और हमारे बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए जिससे कि आपको आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। Thank you.